नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत इकाई दो में हम अपना जो सिक्स पार्ट आज लेकर आए हैं रीतिकाल, इसके जो अन्य रीतिबद्ध कवि थे उनके बारे में हम discuss करेंगे। और इससे पहले हमने रीतिकाल के जो भी महत्वपूर्ण कवि थे उनके बारे में discuss कर लिया था कि रीतिबद्ध कवि बहुत ज़्यादा हुए हैं, लेकिन उनमें से जो प्रमुख हैं, जो परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं, वो मैंने आपके बीच में अपने पीछे वाले लेक्चर्स में रख दिए थे। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप उन्हें भी एक बार प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इकाई दो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है। आज हम सिक्स पार्ट में देखिए जो अन्य रीतिबद्ध कवि हैं, जो उन कवियों की अपेक्षा थोड़े से कम महत्वपूर्ण हैं, या यूँ कहें कि जिन्होंने या जिनका स्थान जो है रीतिकालीन कवियों में थोड़ा सा कम माना जाता है दूसरे कवियों की अपेक्षा, उनके बारे में हम discuss करेंगे। क्योंकि Ugc net की परीक्षा में इस तरीके के ही ज़्यादातर पूछे जाते हैं। आपने देखा होगा, चाहे आप कहानी की बात करो, चाहे उपन्यास की बात करो, चाहे नाटक की बात करो, वहाँ पर आपकी जो इस तरीके के या तो एक तरीके से जैसे उसके पात्र होते हैं, आपने देखा होगा कि गौण पात्र ज़्यादा पूछे जाते हैं बनस्पत किसके, आपके जो मुख्य पात्र हैं उसके। तो जो भी काल विशेष है या जो आपकी कोई विशेषताएं हैं उनको आपने इस तरीके से याद रखना है। जो महत्वपूर्ण हैं वो तो रखनी ही रखनी है, लेकिन जो इस तरीके के जो गौण कवि होते हैं या जो गौण विशेषताएं होती हैं या जो अन्य चीज़ें होती हैं उनको कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, तो उसके लिए आपने तैयार रहना है। तो यही आज का जो लेक्चर है हमारा, इसके ऊपर ही है थोड़ा सा कि जो जो प्रमुख चीज़ों से छूट के जो अन्य कवि हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं रीतिकालीन कवियों के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, इसमें देखिए सुखदेव मिश्र का नाम आता है इनमें। तो देखिए सुखदेव मिश्र रीतिबद्ध कवि, एक चीज़ ये है इनके बारे में। और दूसरी चीज़ सबसे बड़ी बात यह है कि इनका जो कविता काल है, कब देखिए कब से कब तक माना जाता है, सोलह से 1703 ईस्वी तक माना जाता है इनका जो आपका कविता काल है, मतलब कि रचना काल इनका कब से कब तक रहा है, सोलह से 1703 तक माना जाता है। और कहा यह जाता है कि जो इनके वंशज हैं वो कहाँ पर हैं अभी भी, दौलतपुर जो ज़िला रायबरेली है वहाँ पर इनके वंशज अब तक पाए जाते हैं। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं अपना हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में। और इनके जन्म स्थान की अगर बात करें तो कंपिला में सुखदेव मिश्र का जन्म हुआ है। और इनकी अगर रचनाओं की बात की जाए तो देखिए शुक्ल के अनुसार इनके जो ग्रंथ हैं वो सात ग्रंथ माने जाते हैं। और ये ग्रंथ आपने याद रख लेने हैं या इनको नोट डाउन कर लेना है आपको। अगर आपके पास हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक नहीं है तो आप इनको लिख सकते हैं, अगर पुस्तक है तो आप वहाँ से उनको याद भी कर सकते हैं। देखिए वृत्त विचार ये सोलह सौ इकहत्तर में इन्होंने लिखा था। उसके बाद छंद विचार है और फाजिल अली प्रकाश, रसार्णव और श्रृंगारलता, अध्यात्म प्रकाश और सातवां जो है दशरथ राय। तो इन सात ग्रंथों का जिक्र कहाँ पर हुआ है, ये हुआ आपका जो हिंदी साहित्य का इतिहास है आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, उनके इतिहास में इनका वर्णन मिलता है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम वृत्त विचार की बात करें तो ये छंद निरूपक ग्रंथ है। देखिए छंद निरूपक कौन सा है? वृत्त विचार। फिर उसके बाद छंद विचार है, तो छंद विचार नाम से ही पता चल रहा है, तो ये भी क्या है, छंद निरूपक ही ग्रंथ माना जाता है। ठीक है, अगर हम वृत्त विचार की बात करें, इसमें चार परिच्छेद हैं, तो चार परिच्छेदों में इसको विभक्त किया गया है। और महाराज राम जो राम सिंह है देखिए उसकी आश्रय में रखकर उन्होंने इसकी रचना की है। किसकी? आपका जो वृत्त विचार है इसकी रचना इन्होंने किसके लिए की है? राम सिंह के लिए। ठीक है, और राम सिंह कौन था ये हमने पीछे वाले लेक्चर में अच्छे से discuss कर लिया है, आप चाहें तो उसको एक बार फिर से देख सकते हैं। उसके बाद फाजिल अली प्रकाश, तो ये इनकी एक अन्य महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, हालांकि इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी किसी भी पुस्तक में नहीं मिलती है। आगे है देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचना रसार्णव, तो ये 1666 से 1703 तक माना जाता है कि इसको रखा गया है। और रसार्णव से ही जैसे रस का पता चल रहा है तो ये क्या है, नवरस, जो नौ रस हैं उनका वर्णन इसमें देखने को मिलता है रसार्णव में। और श्रृंगार लता, तो श्रृंगार लता के बारे में भी कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। अध्यात्म प्रकाश, तो ये सोलह सौ अंठानवे में रचा गया इनका ग्रंथ है और शंकराचार्य के आध्यात्मिक जो सिद्धांत हैं उसका विवेचन इसमें किया गया है। तो देखिए अध्यात्म प्रकाश में किसके सिद्धांतों का विवेचन है, ये शंकराचार्य के जो आध्यात्मिक सिद्धांत है उनका उसका विवेचन इसमें किया गया है। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम कई बार हमसे स्किप हो जाती हैं, जो मैं बताना चाहता हूं आपको, तो उसको हम अपने क्विज़ के माध्यम से कंप्लीट करते हैं टेलीग्राम ग्रुप में। तो आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। वहाँ पर कंप्लीट जो भी हम लेक्चर अभी यहाँ पर आपको डिलीवर कर रहे हैं, कुछ एक चीज़ें ऐसी छूट जाती हैं जो बारीक सी चीज़ें होती हैं और उनको हम वहाँ पर रख देते हैं, तो आप वहाँ पर जाके उनको अच्छे से समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए इनकी जो अगली रचना है वो है दशरथ राय। तो दशरथ राय के बारे में भी कोई अधिक जानकारी प्राप्त नहीं होती है, कि इतना मालूम है कि ये सुखदेव मिश्र की रचना है। अगर हम इनके अन्य ग्रंथों की बात करें तो ये पहले हम बात कर रहे थे ये शुक्ल के अनुसार इनके सात ग्रंथ हैं, लेकिन इसका जो अन्य ग्रंथ है देखिए वह है रस रत्नाकर। ये सोलह सौ छियासठ से सत्रह सौ तीन ईस्वी तक इसका भी रचना वर्ष माना जाता है और ये रस विवेचन वाला इनका ग्रंथ है। तो नाम से ही पता चल रहा है कि रस रत्नाकर, तो रस विवेचन इसमें किया गया है। क्लियर है। इन्हें कविराज की उपाधि दी गई थी, तो ये बात भी महत्वपूर्ण है कि कविराज की इनको उपाधि दी गई थी राजा राज सिंह गौड़ के द्वारा। तो ये चीज़ यहाँ से बन सकती है, इंपॉर्टेंट है ये कि किसके द्वारा इनको कविराज की उपाधि दी गई थी। तो ये थे राजा राज सिंह गौड़। यहाँ से आगे है देखिए कि इनके संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि छंद शास्त्र पर इनका सा विशद निरूपण और किसी कवि ने नहीं किया है। तो देखिए वृत्त विचार इनका छंद निरूपक ग्रंथ था। उसके बाद छंद विचार, तो नाम से ही पता चल रहा है कि ये छंद निरूपक है, तो इसीलिए इन्होंने जो भी रचनाएं रची देखिए छंद शास्त्र पर इनका विशद निरूपण और किसी कवि का नहीं है। ठीक है, जितना इनका है, ठीक है। तो ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ये थे सुखदेव मिश्र, जिनके संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल को ही ज़्यादा हमने फोकस किया है, क्योंकि उनके इतिहास से ही हमें ये जानकारी उपलब्ध होती है, ठीक है। तो ये था सुखदेव मिश्र के बारे में। अब हम देख लेते हैं अन्य जो महत्वपूर्ण रीतिबद्ध कवि हैं वो हैं गवाल कवि। तो आपने इनका नाम सुना होगा, बहुत बार इनसे कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। तो अगर हम इनके जन्म की बात करें, देखिए सत्रह सौ इक्यानवे में और इनकी मृत्यु अठारह सौ अड़सठ में हुई थी। इनका जो कविता काल है देखिए ये अठारह सौ बाईस से अठारह सौ इकसठ के बीच में माना जाता है। और प्रथम जो इनका ग्रंथ है देखिए वो यमुना लहरी इन्होंने अठारह सौ बाईस में लिखा है और अंतिम ग्रंथ माना जाता है इनका भक्त भावना, ये अठारह सौ इकसठ में है। तो ये चीज़ भी क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इनकी जो प्रथम कृति कौन है, यमुना लहरी, और अंतिम भक्ति भावना। तो इससे कई बार परीक्षा में प्रश्न बनने की संभावना रहती है। आप चाहें तो इनको एक बार नोट डाउन कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस पूरा जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लेना है या फिर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आपको वो भी हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इनके जो अन्य ग्रंथ है देखिए रसिकानंद रसरंग, ये अठारह सौ सैंतालीस में लिखा गया था, और कृष्ण जू को नक्शिक। तो यहाँ से एक चीज़ आपने याद रखना है। अब मैंने पहले भी आपको शायद ये चीज़ कह दी थी कि रीतिकाल से खासकर आपने याद इस तरीके से रखना है कि किसने नक्शिक रचना रची है या फिर किसने सतसई की रचना की है, इस तरीके से प्रश्न बनते हैं। तो आपने देखा होगा प्रीवियस में ऐसे प्रश्न पूछे गए थे आपके रीतिकाल से, या फिर कवि कौन है, आचार्य कौन है, कवि और शिक्षक कौन है, ये चीज़ भी है। हालांकि इस पर मैंने पहले भी आपको कहा था कि एक लेक्चर हम करेंगे लास्ट में। अगली जो इनकी महत्वपूर्ण रचना है देखिए दूषण दर्पण, ये अठारह सौ चौंतीस में थी, प्रस्तार प्रकाश और कवि दर्पण इत्यादि। तो ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। अगर हम सबसे पहले इनके रसिकानंद जो है देखिए इनकी रचना गवाल कवि की, तो इसमें किस चीज़ का वर्णन इन्होंने किया है, रस विवेचन तथा नायक नायिका भेद का वर्णन देखने को मिलता है रसिका नंद में। जबकि दूसरी जो इनकी रचना है देखिए रस रंग, तो इसमें भी रस का ही विवेचन किया गया है। सिंपल सी बात है कि रस की जहाँ पर बात की गई है तो वहाँ पर रस का ही निरूपण होगा। इसका रचना काल क्या है, अठारह सौ सैंतालीस माना गया है आपका जो रस रंग है। नेक्स्ट इनकी जो रचना है देखिए कृष्ण जू को नक्शिक, ये मैंने आपको बता दिया कि नक्शिक का मतलब क्या है कि आपका इसमें वर्णन है नायिका का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दूषण दर्पण, तो इन जितनी भी इनकी रचना है इनके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। यमुना लहरी जो है इनकी देखिए ये प्रथम ग्रंथ माना जाता है, इसमें यमुना की जो स्तुति का वर्णन देखने को मिलता है और नौ रसों के साथ साथ छठ ऋतु का भी इसमें समावेश देखने को मिलता है आपका यमुना लहरी में। तो ये इनकी महत्वपूर्ण कृति मानी जाती है, इसके बारे में आपको थोड़ी सी ज़्यादा जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। अगर हम भक्त भावन की बात करें तो यहाँ पर भावना हो गया, आप इसको भक्त भावन करिएगा। भक्त भावन जो है ये अठारह सौ इकसठ है, लास्ट इनकी रचना मानी जाती है। और इसमें देखिए 1860 ईस्वी से पूर्व की जो भक्ति, श्रृंगार और नीति संबंधित जो ग्वाल की रचनाएं हैं उनका संग्रह इसमें देखने को मिलता है। तो ये दो इनकी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इनको आपने याद रखना है। इसके साथ ही साथ इनकी जो अन्य एक रचना है हमीर हठ, उसको भी माना जाता है कि ये ग्वाल कवि की ही है, जिसमें क्या है इन्होंने राजा हमीर के शौर्य का वर्णन किया गया है। हालांकि आपने हमीर रासो भी पढ़ा होगा, तो यहाँ पर इनकी जो रचना है क्या हमीर हठ है और 1824 में इसको लिखा गया है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है कि हमीर हठ गवाल कवि की रचना है और जिसमें वीर रसात्मक रसात्मक जो है प्रबंध काव्य है वो, ठीक है, और हमीर के शौर्य का वर्णन उसमें देखने को मिलता है। तो ये था गवाल कवि के बारे में कुछ एक इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं थी, कौन कौन सी थी वो मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट है देखिए कि शुक्ल इनके बारे में क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि भाषा इनकी चलती और व्यवस्थित थी। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है कि किसने शुक्ल के संबंध में ये बात कही है कि इनकी भाषा चलती और व्यवस्थित थी, तो ये माना है शुक्ल जी ने। इसके अलावा इनकी कुछ एक रचनाएं हो सकता है छूट गई हों यहाँ पर जो मैं नहीं रख पाया हूँ, तो आप चाहें आपके पास जो भी बुक होगी आप वहाँ से एक बार इनको टैली कर लीजिएगा, देख लीजिएगा कि कौन कौन सी रचनाएँ हैं इनकी। तो जो भी आज के कवि हैं या गौण कवि जिनको हम कह सकते हैं, जो रीतिबद्ध कवियों में आते हैं, है ना, उनको आप सरस्वती पांडे से पढ़ लें, क्योंकि वहाँ पर उनकी कुछ एक चीज़ें अच्छे से दी हुई हैं, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। शुक्ल का इतिहास तो मैं आपको बता ही रहा हूँ कि वहीं से ही है ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट से देखिए, इसके बाद प्रमुख जो रीतिबद्ध कवि हैं सोमनाथ। तो आपने सोमनाथ के बारे में सिर्फ सुना होगा या इनकी एक रचना जो महत्वपूर्ण मानी जाती है, देखिए रस पीयूष निधि। तो इसको कई बार परीक्षा में पूछा गया है, 2000 से लेकर के आप आज तक के जितने भी प्रश्न पत्र उठाएंगे तो उसमें आप देखेंगे कि इनके जो इस रचना को अक्सर पूछ लिया जाता है, 2-3 साल छोड़ के या 1-2 साल रिपीट ही होती रहती है, कभी मिलान के लिए कभी सीधे इसको पूछ लिया जाता है कि ये किसकी रचना है। हालांकि इनकी जो और रचनाएं उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी रस पीयूष निधि को ही माना जाता है। तो सोमनाथ कविता में अपना उपनाम ये शशिनाथ रखते थे, तो ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने माना है कि इन्होंने अपना उपनाम क्या बताया है कविता में, शशिनाथ। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए तो शशिनाथ उपनाम किसका है, तो ये सोमनाथ का ही है और ये माथुर ब्राह्मण थे, ठीक है। इनके चार महत्वपूर्ण ग्रंथ उपलब्ध माने जाते हैं, जैसे रस पीयूष निधि 1737 में, कृष्ण लीलावती पंचाध्यायी, ठीक है, फिर सुजान विलास और माधव विनोद नाटक। तो ये चार इनके मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अन्य जो ग्रंथ हैं देखिए जो सर्वविदित है वह श्रृंगार विलास, ये 1738 के आसपास इन्होंने लिखा था। सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए श्रृंगार विलास की ही, तो ये श्रृंगार रस एवं नायिका भेद निरूपक ग्रंथ माना जाता है। तो श्रृंगार से मैंने पहले भी आपको बता दिया कि नायिका का ही उसमें जिक्र होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो सुजान विलास इनकी जो कृति है देखिए, सुजान विलास में इन्होंने क्या किया है, सिंहासन बत्तीसी का पद्यबद्ध अनुवाद किया है। तो सिंहासन बत्तीसी किसकी रचना है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है ये भी, इसको आप मुझे बता सकते हैं। और सुजान विलास में इसका क्या किया गया है, पद्यबद्ध अनुवाद किया गया है।
नेक्स्ट है देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है रस पीयूष निधि। तो रस पीयूष निधि सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में इसको रचा गया है और ये सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। ठीक है, सर्वांग का मतलब पहले भी हमने बता दिया है आपको क्या होता है, ये आपको बताने की मैं समझता हूँ कि कोई आवश्यकता अब नहीं है, क्योंकि अगर आपने पहले के लेक्चर अच्छे से देखे हैं तो आपको कोई भी ज़्यादा दिक्कत इसमें नहीं आएंगी। और इसमें बाईस तरंगें तथा या अध्याय हैं और ग्यारह सौ सत्ताईस पद माने जाते हैं इसमें। ठीक है, किसमें? आपका जो रस पीयूष निधि है इसमें। एंड इसके साथ ही साथ देखिए इसका उद्देश्य सहज और सरल भाषा में काव्यशास्त्र की शिक्षा देना है। ये चीज़ आपने याद रखना है कि जो रस पीयूष निधि है इसका जो उद्देश्य क्या माना जाता है कि सरल और सहज भाषा में काव्यशास्त्र की शिक्षा देना। तो यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि सोमनाथ की कौन सी ऐसी रचना है जिसमें सरल और सहज भाषा में काव्यशास्त्र की शिक्षा देना उद्देश्य प्रमुख माना गया है जिस रचना का। तो ये है आपका रस पीयूष निधि। नेक्स्ट, इसके बाद इनकी जो अन्य रचनाएं हैं वो आपको मैंने बता दी, विनोद नाटक है, है ना। इतना ही है इनके बारे में, जो भी चीज़ें मौजूद थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर आपके पास कुछ और चीज़ें और महत्वपूर्ण जानकारी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम में ग्रुप जो ग्रुप में जुड़कर वहाँ पर भी आप सब लोगों के साथ अपना ज्ञान साझा कर सकते हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं प्रमुख जो रीतिबद्ध कवि और उनका परिचय में लाल कवि जो अन्य नाम आता है। हालांकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है इन्होंने इसे रीतिकालीन अन्य कवियों में स्थान दिया है। पहले भी हमने कहा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो रीतिकालीन कवि हैं उनको सिर्फ दो भागों में बांटा है। ठीक है, एक रीति ग्रंथकार कवि और दूसरे आपके अन्य कवि। तो लाल कवि को इन्होंने स्थान दिया है अन्य कवियों में और इनका जो अन्य नाम है देखिए गोरेलाल पुरोहित। इनकी महत्वपूर्ण जो रचनाएं हैं दो ही हैं देखिए, विष्णु विलास और छत्र प्रकाश। तो छत्र प्रकाश नाम से ही पता चल रहा है कि राजा छत्रसाल, तो इनके जीवन चरित्र का इसमें वर्णन किया गया है। किसमें किया गया है? दोहा चौपाई शैली में। ठीक है, तो ये छत्र प्रकाश, तो यहाँ पर कंफ्यूज मत होना कि छत्र प्रकाश और छत्रसाल दशक, यहाँ पर बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। छत्रसाल दशक किसकी है? वो है भूषण की। और भूषण जो एकमात्र या यूं कहें कि ज़्यादातर प्रसिद्धि उनको मिली है वीर रस के कवियों में जो रीतिकालीन कवि हुए हैं। ठीक है, और यहाँ पर है छत्र प्रकाश, तो वो है छत्रसाल दशक, इसमें कंफ्यूजन नहीं रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए विष्णु विलास, तो ये सत्रह सौ तिरानवे में इनकी रचना मानी जाती है और बरवे छंद में लिखा गया है ये नायिका भेद, इस नायिका भेद का वर्णन इसमें किया गया है। तो ये इनकी दो महत्वपूर्ण रचनाएं थी, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा इनके बारे में कोई भी ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। ये चीज़ें आपने याद रखना कि वहाँ पर कंफ्यूज मत होना। नेक्स्ट जो अगले हैं देखिए प्रताप शाही, तो इनकी जो रचनाएं हैं व्यंग्यार्थ कौमुदी, काव्य विलास और जयसिंह प्रकाश, श्रृंगार मंजरी, श्रृंगार शिरोमणि, जुगल नक्शिक, तो इन्होंने भी देखिए नक्शिक की वर्णन रचना की है, अलंकार चिंतामणि है, काव्य विनोद इत्यादि। तो ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं। किसकी? जो प्रताप शाही हुए हैं उनकी।
तो इनकी देखिए जो व्यंग्यार्थ कौमुदी है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रचना है। इसमें इन्होंने आपका जो शब्द शक्ति हो गया, अलंकार स्वरूप तथा व्यंग्यार्थ का जो महत्व है उसका विवेचन इसमें किया गया है और साथ ही साथ नायिका भेद भी हमें इसमें देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें किसमें है, ये है आपके जो व्यंग्यार्थ कौमुदी है, ये ही इनकी सबसे महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। अगर हम बात करें देखिए काव्य विलास की, तो ये काव्य हेतु, काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजन, शब्द शक्ति इत्यादि का इसमें विवेचन किया गया है। तो मतलब काव्य के जितनी भी चीज़ें हैं काव्य से संबंधित, वो इन्होंने इसमें सारी की सारी क्या कर दी है, विवेचित कर दी है। और इसमें 411 पद्य हैं, ठीक है, कितने पद्य हैं इसमें, 411। तो जो भी मैंने आपको पहले बताया जैसे काव्य हेतु, काव्य लक्षण, तो इन, इनको इन्होंने नाम दिया है प्रकाश, ठीक है। तो ये देखिए कितने हैं, जैसे काव्य हेतु हो गया, काव्य लक्षण दो हो गए, काव्य प्रयोजन तीन हो गया, शब्द शक्ति इत्यादि, तो ये चार प्रकाश, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी रचनाओं में ये चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। दो रचनाएं थी, इनके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जो छिटपुट चीज़ें हैं वो आप अपने पास, आपके पास जो भी किताबें हैं उनको एक बार ज़रूर देखिएगा। आखिरी जो यहाँ पर हमने कवि रखे हैं, देखिए ये मंडन हैं, इनके पांच ग्रंथ उपलब्ध हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार, जो ये मानते हैं कि इनके कितने ग्रंथ हैं, पांच ग्रंथ माने जाते हैं और ये बुंदेलखंड के रहने वाले थे ऐसा माना जाता है, ठीक है। और जो राजा मंगल सिंह थे देखिए उनके दरबार में ये इनको विद्यमान माना जाता है कि वो वहाँ पर रहते थे राजा मंगल सिंह के आश्रय में। इनकी जो महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं देखिए रस रत्नावली, तो इसको कई बार पूछा जाता है कि इसके रचनाकार कौन हैं। उसके बाद रस विलास, जनक पचीसी, जनक जू को ब्याह, ठीक है, फिर है नैन पचासा। तो ये इनकी महत्वपूर्ण कृतियाँ मानी जाती हैं और इसके अलावा इन, इनके संबंध में भी कोई ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं होती है। तो ये थे जो महत्वपूर्ण आपके रीतिबद्ध कवि थे, उनकी कुछ एक रचनाएं और उनके संबंधित कुछ उनके जो विषय हैं, क्या-क्या हैं उनकी रचनाओं के, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। इसके अलावा जो रीतिकाल है आपका देखिए वहाँ से किस तरीके से या कौन-कौन से कवि जो बच जाते हैं जिनको हमने अभी discuss नहीं किया, जैसे अमीर दास हो गए, है ना, जैसे राम सहाय या राम सिंह जिनको कहा जाता है उनके बारे में, याकूब खां की रसभूषण है उनके बारे में भी पूछा जा सकता है, जैसे बेनी प्रवीण हो गया, है ना, नृपशंभु हो गए, सेवादास। तो ये कुछ एक नाम है, इनको आप चाहें तो लिख सकते हैं या फिर आप इनको अपने जो आपके पास कोई भी पुस्तक है उससे आप एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि इनके बारे में उतनी ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। लेकिन फिर भी जिस तरीके से मैंने दो तीन तरीके बताए हैं कि वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है, तो उन चीज़ों को आप एक कंप्लीट नोट कर लें कि नक्श किसने लिखा है, सतसई किसने लिखी है, वो चीज़ें पूछी जाती हैं। वहाँ पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है इन कवियों से जो आपके रीतिबद्ध कवियों में बच गए हैं। तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा रीतिबद्ध। I hope आप सब लोगों को समझ आ गया हो अच्छे से। अगर कुछ एक चीज़ों में आपको कन्फ्यूज़न है या डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक बता सकते हैं। और अगर मुझसे कहीं पर कोई गलती हो गई हो तब भी आप कह सकते हैं कि सर ये चीज़ गलत है, उसका भी आपका स्वागत है। हम कोशिश करेंगे कि और बेहतर तरीके से अपना जो हमारा स्टाइल है या हमारी जो शैली है उसको हम अलग तरीके से बताने की कोशिश करेंगे और जहाँ जहाँ हमें कमियाँ हैं वहाँ पर सुधार करने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।